Hello guys, once again welcome back to my YouTube channel. एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आज के हमारे इस इंफॉर्मेटिव वीडियो में। तो दोस्तों, जैसा कि सुबह आपको बताया गया था कि प्रतियोगी मोर्चा के अध्यक्ष और जो है इनके उपाध्यक्ष दोनों लोग मिल करके लखनऊ में गए थे एलटी और हिंदी एसएसटी की हिंदी LT Grade Hindi और एसएसटी की ज्वाइनिंग के संबंध में और पोर्टल खुलने के संबंध में लखनऊ पर गए हुए थे। तो आज जो है प्रतियोगी मोर्चा की कोशिशें रंग लानी शुरू हो गई है और बहुत ही ब्रिक ब्रेकिंग और Good News ये है कि प्रतियोगी मोर्चा को वहाँ से आश्वासन मिला है कि उनका जो पोर्टल है वो दो दिन के अंदर जो है खोल दिया जाएगा और पोर्टल लगभग तैयार है। तो मानिए इस हफ्ते तक जो है आपको अच्छी खबर मिल जाएगी। और टीजीटी पीजीटी के बाद बारे में भी बात हुई है, तो आइए पूरा हम लोग देखते हैं क्या हुआ नए विज्ञापन के बारे में और टीजी एलटी ग्रेड के ज्वाइनिंग के बारे में क्या हुआ। तो ये प्रेस विज्ञप्ति आई है आज दिनांक 8 मार्च को प्रतियोगी मोर्चा के अध्यक्ष विक्की खान के नेतृत्व में अनिल उपाध्याय, संतोष सिंह ने लखनऊ शिक्षा निदेशालय में जो शिक्षा निदेशक हैं विनय कुमार पांडे तथा उप शिक्षा निदेशक विकास श्रीवास्तव उनके कार्यालय में मुलाकात की। हिंदी और सामाजिक विज्ञान के अभ्यर्थियों की नियुक्ति के संबंध में विस्तृत वार्ता की गई। इस अवसर पर शिक्षा निदेशक ने कहा है कि इन दोनों विषयों का पोर्टल पूरी तरह से तैयार है तथा शिक्षा निदेशालय प्रयागराज से रिक्तियों का विवरण व अभ्यर्थियों की डिटेल की हार्ड कॉपी आते ही दो दिनों के अंदर पोर्टल खोल दिया जाएगा। मोर्चा सदस्यों की उपस्थिति में ही शिक्षा निदेशक ने अपर शिक्षा निदेशक राजकीय श्रीमती अंजना गोयल जी को इस विषय पर 10 मिनट तक फोन वार्ता भी की तथा यह निर्देश दिया कि तेरह विषयों की औपबंधिक रूप से रुकी हुई चार जिलों की रिक्तियों का विवरण चारों जिलों के जिला विद्यालय निरीक्षक से कल ही अर्थात मंगलवार तक मंगा लिया जाए। साथ ही समस्त विवरण कल ही निदेशालय लखनऊ को भी भेजा जाए। शिक्षा निदेशक श्री विनय कुमार पांडे जी का कहना था कि शिक्षा निदेशालय पंचायत चुनाव की अधिसूचना लागू होने के पूर्व इन दोनों विषयों के अभ्यर्थियों की नियुक्ति संपन्न कराने के लिए कटिबद्ध है। तो मतलब पंचायत चुनाव की अधिसूचना से पहले जो है ज्वाइनिंग कराने की पूरी तैयारी है। अब देखिए आगे क्या होता है। और इसमें बात करते हैं टीजीटी पीजीटी के लिए, तो नए संशोधित विज्ञापन टीजीटी पीजीटी वर्ष 2021 के संबंध में शिक्षा निदेशक का कहना था कि इस विषय में जो है शासन से बात हो रही है और शीघ्र ही इस पर निर्णय लिया जाएगा और जल्द ही विज्ञापन जारी किया जाएगा। तो ये रही पूरी न्यूज़ आज की दोस्तों। आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट में कोई और सूचना चाहते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you so much इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।